जहिन आज किस वीडियों हम बात करने वाल है अनलग इलक्ट्रोनिक्स डिजिटल इलक्ट्रोनिक्स और पावर इलक्ट्रोनिक्स यह तीनों क्या है इन तीनों के अंदर डिफ्रेंच क्या होता है अनलग इलक्ट्रोनिक्स डिजिटल इलक्ट्रोनिक्स और पावर इलक्ट्रो लेगा और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटीविशन पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर देना तुरस देखिए अभी हम पहले बात कर लेते हैं अनालोग इलेक्ट्रोनिक्स उसके बाद हम चलेंगे डेजिटल इले सब्सक्राइब करता है तो इन दोने के अंदर बेसिक डिफ्रेंच इतना ही होता है इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रोनिक्स के अंदर ठीक है तो अभी हम बात करते हैं इलेक्ट्रोनिक्स में अनलग इलेक्ट्रोनिक्स क्या होता है देखिए अनलग इलेक्ट्रोनिक्स जो होता है यह हमारा एक वेरियेवल सिगनल के उपर काम करता है जैसे हम बात करते हैं एसे सिगनल जो कि आल्टरेंटिक कारेंड होता है य यह हमारा एक variable signal पर काम करता है या फिर आप इसको बोल सकते हो या फिर यह कुछ इस्ट्र का भी कम करता है जहां पर यह हाई फ्रिक्ट्वेंशी जनेरेट कर सकता है और तोर यह जो आनलोग signal जो होता है हमें साथ चेंज होता रहता है कभी इसका सिगनल यह कभी constant नहीं होता है यह कभी भी constant नहीं होता है सब्सक्राइब तॉर टायम और तो विए सकते होता है उत्यूद्र बीक्ट्राइब जो कमेस सब्सक्राइब तो मौबार्ण कर्ते हैं सब्सक्राइब हम आनलेग करते हैं और इडिक्टर खॉम किरते हैं वह होता है आपका बेस सब्सक्राइब हैं लि Calvin कि एक्टिव कम्पोनेट का भी इस्तमाल करते हैं लेकिन वह बहुति रही कम होता है अगर हम बात करें आनलेक इल्कटोनीश करते हैं तो यहां पर हम यूज़ करते हैं ट्रांजिस्टर और डाइवर जोकी बहुत हम कम इस्तमाल यहां पर करते हैं तो अगर आपकर रहे हैं तो जो सिगनल है वो जो भॉय से वेडियो कॉलम करते हैं जो वीडियू सिगनल है वो एक जगा से तो उसके लिए अनलोग इलेक्ट्रोनिक्स का बहुत ही बड़ा हाथ होता है ठीक है बिना अनलोग इलेक्ट्रोनिक्स के हम कोई भी सिगनल एक जगा से दूसरी जगा में ट्रांस्मिशन नहीं कर सकते हैं हम घर पर जो मायक्रोंच से यूज करते हैं तो वहां पर अनलोग इलेक्ट्रोनिक्स के बहुत बड़ा फाथ होता है क्योंकि वहीं पर जो अवर क्रंश्मिशन होंता है तो बिजिटल इलेक्ट्रोनिक्स में तो यह इसका कुछ dwald he ठीक है उर तो अनलोग इल्यृट्रोन हो किया यह आपका लो भल्टेज़ करता है यह आपका दिजितलि काम करते जी जैसी के हम you इसमाल करते हैं अनलोग signal तो DC हम वह signal नहीं यूज करते हैं यहाँ पर हम digital signal यूज करते हैं तो इस तरह का होता है तो यह एक binary signal होता है जो कि आपने पढ़ाई होगा 1-0 की फोर्म पर या फिर high and low जोसे हम बोलते हैं यह हाई एक जो पर काम करते है ठिक है और यह signal होता है इसके value जो होता है constant होता है ठीक है अगर 1 ए तो 1 ही रहेगा अगर 0 है तो 0 ही रहेगा लेकिन अनलोग electronics में constant नहीं रहता है ठीक है तो यह थोड़ा difference इन दोनों के अंदर है और जो digital electronics है इसका जो पूट है वह हंडिड पर्संट छ heter होता है ठीक है अंडिड पर रड्लोम स्वाग्ट होता है लेकिन अनलग इलेक्टॉनिक्ट में प्रॉसेश्ञ कर सकते हैं तो कुछ दाटा को श्कते हैं तो वह सुप डिटल इलेक्टोनिक्स के बज़े से हो रहा है अगर अनलोग की बात करें तो अनलोग में यह सब कुछ नहीं हो सकता है शिर्फ और सिफ डिटल में हो सकता है क्योंकि यहां पर हम बाइनरी सिगनल का इस्तमाल करते हैं तो और इन दोने के अंदर अगर हम करता है अगर हम बात करें अनलोग की यहां पर आंटा प्रोसर्शिंग के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगता है और यहां पर आगर हम बात करें पावर कंजिम्शन की तो इसके मुकाबले यह जो डीटिरल एलेक्ट्रोनिक्स के यह बहुत कम till ऑवर कंजिब करता है क्यों कि यहां पर हम अनालोग सिंगल का इस्तमाल करते हैं आगर हम बात करोंबव डिटर की तो यहां पर हम कोई दिज़ बनाते तो इसक कम चाम ने पंपोनेंट के साथ जिसके बड़े से इसके मुचाबले बहुत कम पावर के जेृके कर लेता है ओक और यहां यहां पर हम यूज करते हैं तो यहां पर हम सिर्फ और सिर्फ यूज करते हैं कौन सा एक्टिव कंपोइड यानि के ट्रांजिस्टर डायोड ठीक है यह सो बगर हम यूज करते हैं कहां पर टीजिटल लेकिन यहां पर आर सी एल जो की इस्तमाल हम यहां पर नहीं करते हैं कभ करते हैं active component जो की होता है आपका transistor डायोड तीके ये से वह करते हैं तो डिजिटल इलक्टोनिक्स पर तो डिजिटल इलक्ट्रोनिक्स पर तो अगर हम कुछ अम्प्लिफाइग करना है तो उसके लिए उज़ाइगा ऑगा अनलोग को अगर कुछ सिग्नाल एक जगां से दूश्यका भीते हैं तो उसके लिए हम इस्तिमाल करना उगा अनलोग का अनलोग के ब acceler तो ये तो आता है हमारा electronics branch के अंदर तो ये आता है हमारा electronics branch के अन्दर लेकिन जो power electronics होता ना ये electronics branch के अंदर नहीं आता है ये किसके अंदर आता है ये आता है आपका electrical branch के अंदर आता है इस नहीं करते है है तो अगर आफ पावर electronics के थे तो इससे आप क्या समख सकते हो तो जहां पर हम हाइंप समय करते हैं ज़ो इलक्रोणिक्स पर तो यहां कुझे बता था कि अनलेग रेकर यहां पर हम लोग समय करते हैं लेकिन अगर भासकर यहां पर पैवर लैको हम सब्सक्राइब करते हैं और यहां पर हम हाय बोल्टेज्स थे मिलकर्डिक्स कीकिए आपका पावर इल्लक्ट्रोनिक्स करेंगे तो यहां पर आप highly voltage and high current का इस्तेमाल कर सकते हो है ठीक है हैं करेंगे अगर पर 1000 ampere अपर 11 kv का पावल्टेज तहो वहां पर अगर के टिटल glitter han अगर है इस्तमाल करेंगे दो एक होगा connect कहते ही जल जाएगा ठीक है अगर आगर आपड पर आ conservative करेंगे तो बहुत ही दिए इसे को एक ळियां इसे सथर्ण हो सब्सक्राइब उसको अजये चंसे सब्सक्राइब तो यह है यहां पर हम इस्तमल करते हैं दोनों के करते हैं और अगर हम बात करें डिजिटाल इलेक्टर तो यहां पर हम बना हुआ जो इसका इस्तमल करते हैं लेकिन अगर बात करें पावर लेक्ट नेस्की तो यहां पर जो सॉलिट स्ट्टेट्ट सेमिकनेक्टर होता है उन से जो इसका इस्तमल करते हैं जैसे कि आपका हो गया SCR ठिके आपका हो गया SCR ओके और डायक आईजी बीटि अगे पावर मस्टैट ठिके पावर मस्टैट तो इसका कहां पर करते हैं पावर इलेक्ट्रोनिस में तो इन सब का इस्तमाल हम करके हाई बोल्टेज हाई करेंड को हम कांट्रोल कर सकते लेकिन दोस्तों इन सब का इस्तमाल करने के लिए हमें इसका भी इस्तमाल करना होगा और इसका भी इस्तमाल हमें करना होगा क्योंकि बीना इन दोनों का इस्तमा गोने नहीं कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर हम जो बनाएंगे उसके लिए हमें के जरूरत हैं दोनों की यही दोनों मिल पूरोत है तो इसलिए बिना इन दोनों के इसका कोई भी काम नहीं हो सकता है तो इसका पर इस्तमाल होता है आपका inverter जो कि DC to AC में convert करता है तो जो charger हो गया जो कि AC to DC में convert करता है जो DC to DC जो की chopper हम बोलते हैं जहां पर हम low voltage DC को high voltage DC में convert करते हैं तो वहां पर ही किसको किसे करते हैं पावर और धिफ्रेंज तो यहें कुछ था इन कीनओ का क़ ez by तो अगर फिर भी आपको इन दो इन तीनुक अरणा है तो कि मुझे किजिए मैं तीनुक अंदर बनाऊंगा जहां पर मैं आपको वह भी बहुत सरे पॉइंट इन के अंदर बताऊंगा तो अगर आप अच्छा कासा कोर्स रहना चाहते हो तो आप मझे कॉमेंट केजिए मैं उसका भी कोर्स हो सकते हैं तो स्टार्ट कर दूंगा तो आज से करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर को वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलेगा और अगर आप चैनल पर नए होगा चैनल को सब्सक्रेब कर लें दोस्तों आज के लिए बसे इतना ही आप फिर मिलते हैं अपने नए भीडियो में कुछ नए गयान के साथ